हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए झटपट नाश्ते की रेसिपी जो कि फटाफट से बन के तैयार हो जाएगी और सच मानिए बहुत ही टेस्टी लगती है रेसिपी। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे जवे का नाश्ता, जिसको vermicelli भी बोला जाता है। तो इसके लिए कुछ तैयारी करके रखी थी हमने। वेजिटेबल्स में हमने यहाँ पे गाजर लिया था, एक प्याज ली थी, थोड़े से लहसुन और थोड़ी सी हरी मिर्ची ली थी। आप सब्जियाँ अपने हिसाब से कोई भी ले सकते हैं, मटर, शिमला मिर्च, बीन्स वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद से इधर एक कढ़ाई रखेंगे, थोड़ा सा ऑयल डालेंगे, रिफाइंड ऑयल, और जो जवे हैं उनको डाल करके अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो एक तो रोस्ट वाली vermicelli आती है, यानी कि जवे आते हैं, और एक बिना रोस्ट वाले आते हैं। तो जो रोस्ट नहीं होते हैं उसको हम इस तरीके से थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे, जिसकी वजह से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इनका, और ये बहुत ही खिले खिले बनते हैं। थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको पाँच मिनट के लिए बढ़िया से भून लेंगे। और फ्लेम इस स्टेज पे फ्रेंड्स लो टू मीडियम रहेगी। हाई फ्लेम पे भूनेंगे तो ये नीचे से जल जाएंगे, इसलिए इस बात का ध्यान रखें। आप चाहें तो इसको घी में भी भून सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका जो कलर है धीरे धीरे चेंज होने लगा है। तो फ्रेंड्स, ये जो रेसिपी है बहुत ही अच्छी है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। चाय के साथ बहुत मस्त लगते हैं ये। साथ में आप मॉर्निंग में झटपट बना करके तैयार कर सकते हैं, एकदम खिले खिले जवे। और ये नाश्ता बच्चे बड़े हर किसी को बहुत पसंद आता है। तो यहाँ पे हमने डेढ़ कप जितना vermicelli यूज़ किया है। कुछ लोग vermicelli, कुछ लोग जवे, कुछ लोग sewaiya बोलते हैं। और जब ये रोस्ट हो गया बढ़िया से, थोड़ा लाल हो गया देखिए इस तरह से, तब हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। और उसके बाद से वापस से हम वही कढ़ाई रखेंगे और हम यहाँ पे डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। और जब ये थोड़ा गर्म हो जाएगा फिर हम इस पर डालेंगे राई के दाने। तो आप यहाँ पे राई और जीरा का तड़का लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। साथ में कड़ी पत्ता भी आप डाल सकते हैं। और उसके बाद से लहसुन और हरी मिर्च को ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। एक चीज़ और फ्रेंड्स, हम यहाँ पे मस्टर्ड ऑयल में इसको बना रहे हैं, तो जवे को बनाते टाइम आप मस्टर्ड ऑयल का यूज़ करें, बाकी उसको भूनने टाइम आप घी, बटर या फिर रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। जब हम जवों को मस्टर्ड ऑयल में बनाते हैं तो इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। अब बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि प्याज जो है बढ़िया से गोल्डन ब्राउन हो जाए। और आप इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, टमाटर से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, पर मेरे पास अभी नहीं है तो मैं नहीं ऐड कर रही हूँ। तो प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज का जो कलर है वो चेंज हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे गाजर भी। तो आप यहाँ पे जो भी वेजेस डालना चाहते हो, जितना भी हेल्दी आप इसको बनाना चाहते हो उतना बना सकते हैं, ज़्यादा वेजेस डाल के। और उसी के साथ में अब हम यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और उसके बाद से हल्दी डालेंगे। तो बस हल्दी और नमक ही डालेंगे इसमें, बाकी और कोई मसाला ऐड नहीं करेंगे अभी हम। और बस इसको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जो मसाले हैं वो नीचे ना जले।
तो बस हमने यहाँ पे थोड़ा सा पानी ऐड किया था और करने के बाद से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, जवे तो हर कोई बनाता है, यानी कि vermicelli हर कोई बनाता है नाश्ते में, लेकिन बहुत बार क्या होता है वो चिपकी चिपकी सी बनती है, गीली हो जाती है, खिली खिली नहीं बन पाती है। तो आज हम जिस तरीके से आपके साथ शेयर कर रहे हैं रेसिपी, उसी तरीके से आप बनाइएगा, आपके ये जवे कभी भी ख़राब नहीं होंगे, एकदम खिले खिले बनेंगे। तो देखिए यहाँ पे पानी डालने के बाद से दो मिनट के लिए ढक के पका लिया था हमने। और अब हम यहाँ पे डालेंगे दो कप पानी। तो हमने यहाँ पे डेढ़ कप जवे लिए हैं और दो कप पानी डाल रहे हैं। आप किसी भी कटोरी कप से मेजर कर लीजिएगा। और फिर भी अगर आपको लगता है कि जवे जो है थोड़े से ड्राई हैं तो आप थोड़ा सा पानी और डाल करके उसको बढ़िया से कुक कर लीजिएगा। पानी डालने के बाद से दो मिनट के लिए इसको ढक करके पका लेंगे ताकि अच्छे से बॉयल आ जाए इसमें। और उसके बाद से हम यहाँ पे जवे भी ऐड कर देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने इसमें जवे भी ऐड कर दिए और पानी भी एकदम सफिशेंट है इसके लिए। तो बस अब इसको डाल के बढ़िया से हम मिक्स कर देंगे। और अब हम यहाँ पे ऐड करेंगे मैगी मसाला। मैगी मसाला डालने से फ्रेंड्स जवे का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है, इसका फ्लेवर बहुत इन्हेंस हो जाता है। तो आप मैगी मसाला ज़रूर ऐड करें। मैगी मसाला या फिर पास्ता मसाला, आप दोनों में से कोई एक डाल सकते हैं। और बस इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद से लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको पका लेंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छे से ये हो गया है। बस इसको बढ़िया से मिक्स करेंगे। करने के बाद से अब इसे ढक करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे। ये बहुत अच्छे से स्टीम से पक जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारे गर्मा गर्म नमकीन जवे बनके, जो कि बहुत ही टेस्टी लगते हैं खाने में, बहुत ही डिलीशियस लगते हैं, साथ ही में बहुत हेल्दी भी होते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं और आप देख सकते हैं कि कितना खिला खिला बन करके तैयार हुआ है ये। देखिए मैं इसको उठा रही हूँ तो एक एक जो दाना है वो एकदम अलग हो रहा है। ये अलग इसलिए हो रहा है फ्रेंड्स क्योंकि हमने जवे को रोस्ट किया था, उसकी वजह से बहुत ही अच्छे से अलग अलग खिले खिले बनते हैं। तो आप एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करके देखें, आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत ही टेस्टी लगता है ये खाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही में अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। हम हमेशा ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप लोग के लिए लाते रहेंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.